Hi friends, welcome to my channel. आज हम बनाने जा रहे हैं white dhokla, गुजराती स्पेशलिटी। इसके लिए हमें कुछ प्री प्रिपरेशन करना पड़ेगा। हमें तीन cup rice का आटा और एक cup पिसी हुई urad dal को इनफ पानी में उसमें ऊपर मेथी दाने ऐड करके 10 घंटे तक फर्मेंट होने के लिए रख दिया है। फर्मेंट होने के बाद आपका बैटर तैयार है।
हमें इसमें दो tablespoon दही भी लेना है बैटर प्रिपरेशन के लिए।
इस बैटर में हम स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे। इसमें थोड़ा सोडा ऐड करेंगे, about half teaspoon soda. Soda add करने की वजह से आपके ढोकले फ्लफ़ी बनते हैं। उसके ऊपर थोड़ा गर्म पानी डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें ग्रीन चिली अदरक का पेस्ट डाल रहे हैं हम। आप चाहें तो आप इसे पीसेस में भी ग्रीन चिलीज और अदरक के पीसेस भी डाल सकते हैं। हमने इसमें पेस्ट लिया है। एक पैन में हमने गर्म पानी रख करने रख दिया है। बैटर में हम Coriander leaves ऐड कर देते हैं, धनिया। इसके अंदर थोड़ा गरम तेल, अबाउट वन teaspoon गरम तेल ऐड करेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बैटर तैयार हो गया है। अभी हमने इसमें बैलेंस के लिए ये एक और बर्तन रखा है पानी में। पानी हो चुका है। अभी हम इसमें एक प्लेट में तेल या घी से प्लेट को ग्रीस कर लेंगे और इसके अंदर रख देंगे। अभी इसमें हम बैटर को फैला देंगे इस प्लेट में। हम इसमें बैटर डाल देंगे इवनली प्लेट पे। इस पे डालने के बाद हम इसमें इसको एक बर्तन से ढक देंगे और उसको अप्रॉक्सीमेटली टेन मिनट्स तक होने देंगे।
दस मिनट हो गए हैं, अभी हम इसे देखते हैं कैसा ये हो गए हैं, हमारे ढोकले रेडी हो गए हैं। आप एक चाकू डाल के देख सकते हैं, अगर वो क्लियर निकलता है दैट मीन्स हो गया है। अभी इसे पीसेस में कट कर लेते हैं। हम इसको पीस करके कट करके रखेंगे और अब दो तीन मिनट के बाद इसे निकालेंगे, वरना ये चिपक जाते हैं। थोड़े टाइम के बाद इसे निकालिए। ढोकले रेडी हो गए हैं। चटनी के साथ एंजॉय करिए। वीडियो लाइक करें तो प्लीज़ इसे लाइक करिए।